SUV सेग्मेंट की किंग और भारत की नमबर वन SUV कार महिंद्रा मोटर्स की ओर से आने के लिए तैयार है हम बात कर रहे हैं भारत की सबसे ज़्यादा प्रसीद बिखने वाली SUV कार महिंद्रा बोलैरो के नए मॉडल के बारे में जी हाँ जिस गाड़ी का भारती ग्रहत बेस्वबरी से और लब में समय से इंतिजार में थे तो आपकी इंतिजार की गड़िया अब खतम होने वाली है क्योंकि महिंद्रा बोलैरो लॉंच होने वाली है वो भी 2-3 हफ्तों में कमपनी के मुताबे बताया चाला है ये गाड़ी फिलाल अपनी टेस्टिंग फेस में चल रही है जोकि फाइनल फेस होने वाला है इस पार की महिंद्रा बोलैरो कमपनी के 7-8 सीटर न्यू जनरेशन वाले प्लेटफॉम के साथ आईगी जिसमें आपको शुरुवाती एक्शन रूम बेस मॉडल कीमत 7-8 लाक रुपे गाड़ी देखने को मिल सकती है इस पार की न्यू जनरेशन बोलैरो में आपको एक नए डिजाइन देखने को मिलेगा चुकि रोर पे चलते वे एक अलग ही फील देने वाला है साथ ही आज के जमाने के कुछ नए इंटीजर फीचर्स और बहतरी 4x4 से लेस एक हाई परफॉर्मेंस इंजन भी जो की माइलेज और पावर का चुबरदस्त मेल होने वाला है ओवरल ये गाड़ी एक शांदर SUV का विकल्प होने वाली है और वो भी शांदर कीमत पर लॉंच होता ही ये गाड़ी ओटो मोबाल सेक्टर में तहलका मचा देगी गाड़ी के अगर हम डिजाइन और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो न्यू महिंदरा बोलेरो कमपनी के न्यू डिजाइन लेंग्विज पर बेज़ड है गाड़ी में आपको हेवी मस्कुलर डिजाइन देखने को मिलेगा गाड़ी की फ्रेंट प्रोफाइल में डूल बैरल प्रोजेक्टर है डलम यूनिट्स महिंदरा का निया सेवन स्लोट सिगनेचर क्रोम ग्रिल एक मस्कुलर फ्रंट बंपर लुक मिलेगा रेस साइट पे आपको एक ग्रॉसी ब्लैक स्पेर विल कवर महिंदरा बलैरो की क्रोम बेजिंग और स्कुलर टेल लाइट के साथ आएगा वही साइट प्रोफाइल में आपको 15-16 इंच की प्रोफाइल वाले शांदार वील अलोई वील्स मिलेंगे जो कारी की ग्राउं के रेंस को तो बड़ा दिखाते ही है साथ इगारी के लुक्स को भी इस कारी में आपको बॉक्सी प्रोफाइल का मस्कुलर डिजाइन मिलता है जिसमें डूल कलर ओप्शन्स, स्पोर्टी ग्राफिक्स, रूफ रेल्स और कई चिके क्रोम का स्क्रीटिंग का भी इस्तमाल करा है जो रोड पे चलता है ये गारी एक अलगी रोड प्रेजन्स देने वाली है एक अलगी फील के साथ इंटीरियर फीचर्स में भी आपको कोई कॉम्प्रोमाइस नहीं करते है गारी में अच्छा कासा स्पेस रेखने को मिलेगा इकारी 7 से 8 सीटर वेरेंट में लॉँच करी जाएगी जिसमें आपको अजेस्टेबल सीट ओप्शन्स प्रीमियम कॉलर्टी लेजर सीट अजेस्टेबल सीट ओप्शन्स ओटोमेटिक थीविल रिवमाइंडर जैसे वेरेंट मिलेंगे साथ इसमें आपको कंपणी का न्यू ऑपरेटिंग पावर स्टेरिंग वील ओटोमेटिक डूल सोन एसी और सेंटर कंसोल में महिंद्र का ही एक शांदर मल्टी स्क्रीन इंफोर्टेमेल सिस्टम मिलेगा जो कि 20 प्लस कनेक्टिड कार फीचर्स को आप डस्क्रीन और वोइस कमान के दुरू अपरेट कर सकेंगे साथ इसमें आपको पैनरोमिक संडूप और सेफटी के लिए 360 डिगरी कैमरा च्यार पार्किंग सेंसर, छे एरबैक्स, ADS, EBD, पुछ पटन, स्टार्ट, स्टॉप, एंटी लोग पेकिंग सिस्टम और कई सारे निव इंटीर फीचर्स आपके सफर को सेफ और इंटीर को काफ़े जादा हाइटेक बनाने वाले है ओवरोल आकर गाड़ी की परफोर्मेंस पे आते हैं तो न्यू महिंद्रा बोलारो कमपनी के लेटेस्ट M-Hawk 2.1 लीटर के शांदार इंजन के साथ आएगी जो पैट्रोल और डीरोड दोनों ही वेरेंट में लॉंच करा जाएगा इस गाड़ी में आपको 180 BHP की पावर और 220 NM तक का टॉर्क देखने को मिल जाएगी इस गाड़ी में आपको CNG के वेरेंट भी मिलेगा जो 25-30 KMPL तक का माले तो ये गाड़ी अराम से CNG वेरेंट में देपाने की शमता रखती है ये गाड़ी अपने टेस्टिंग में है और आने वाले 2-3 महीनों में इस गाड़ी की बुकिंग भी चालू हो जाएगी तो आपको ये New Generation Mahindra Bolero का नया मोडल कैसा लगा? अब अपने राय अपने जगे के नाम हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखके जरूर बताईएगा भारतिय अगराह को अगर गारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजेगा और सेवी लवर्स के साथ चितना हो सके वीडियो शेयर करें मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद